जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, शीत युद्ध के जमाने से ही अमेरिका के फाइटर aircraft और Russia के एंटी aircraft मिसाइलों के बीच में एक तरीके से रेस चल रहा है। और अब के जमाने में देखें तो अमेरिका का stealth aircraft और Russia का S four hundred एक तरीके से एक दूसरे को काउंटर करने के लिए रेस लगा रहा है। इस दरमियान अमेरिका द्वारा जहां पे Russia के S four hundred को दूसरे देशों में बेचने से ऑब्जेक्शन उठाया जा रहा है, वहीं पे सवाल ये भी है कि क्या बिना S four hundred के कोई अमेरिका के दुश्मन देश उसका F-22 और F-35 जैसे एडवांस फाइटर aircraft को मार गिरा सकता है। दोस्तों, आज के वीडियो के सबसे पहले हिस्से में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि क्या ईरान के पास अमेरिकी F-22 और F-35 जैसे एडवांस फाइटर aircraft को मार गिराने का क्षमता आ चुका है, जबकि वीडियो के दूसरे हिस्से में मैं आपको बताऊंगा Russia के और एक Missile के बारे में जिसे फिलहाल सोया हुआ दानव कहा जा रहा है। तो दोस्तों, जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, अमेरिकी रिपोर्टों के मुताबिक ईरान Russia और चाइना से हथियार खरीदने के अलावा खुद के बलबूते पे अपने एयर डिफेंस सिस्टमों को उन्नत करने के तरफ आगे बढ़ रहा है। इवन अमेरिका का तो यह भी कहना है कि मिडिल ईस्ट के देशों में ईरान एकमात्र ऐसा देश है जिसके पास हर तरीके का Missile भी है और ये संख्या में भी किसी देश के तुलना में कई गुना ज्यादा है। दोस्तों, अमेरिकी think tank group Center for Strategic and International Studies के रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के पास हजारों के संख्या में Missile है और ये Missile एक डजन से भी अधिक डिफरेंट टाइप के है और इन मिसाइलों के बदौलत ईरानियन फोर्सेस के पास हाई ऑल्टीट्यूड में उड़ने वाले फाइटर एयरक्राफ्टों को भी मार गिराने का क्षमता है। हाल ही में ईरानियन फोर्स द्वारा अमेरिका के नेवी के द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले हाई ऑल्टीट्यूड में फ्लाई करने वाले रिकॉनेसेंस ड्रोन ग्लोबल हॉक को भी मार गिराया गया था। दोस्तों, ये थिंक टैंक के रिपोर्ट के मुताबिक 2019 में ईरान द्वारा बावर 373 नामक एक long range surface to air missile के डेवलपमेंट किया गया है, जो एक तरीके से रशियन S three hundred जैसा ही Missile है और इसे अमेरिका के पैट्रियट Missile के काउंटर पार्ट बोल के भी ईरान के तरफ से कहा जा रहा है। दोस्तों, इवन इसके अलावा ईरान द्वारा Russia के साथ डील के तहत S three hundred को भी हासिल किया गया। I I S S के रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के पास करीबन 32 बैटरीज S three hundred system है, जिसे Russia द्वारा 2016 से ईरान को देना शुरू किया गया है। दोस्तों, S three hundred S four hundred के प्रीवियस वर्जन है जिसके पास एक साथ छत्तीस टारगेट को एंगेज करने का क्षमता है और ये करीबन 120 माइल के डिस्टेंस से अपने टारगेट को ध्वस्त कर पाता है। दोस्तों, माना जाता है कि अमेरिका का जो सोफिस्टिकेटेड ड्रोन को मार गिराया गया था उसमें ईरान द्वारा खोरदाद 15 एंटी aircraft सिस्टम के सैयद टू सी Missile का इस्तेमाल किया गया था। और दोस्तों, ये घटना ये भी दर्शाता है कि ईरान के पास अमेरिकी हवाई हमलों को रोकने का भी क्षमता है और अमेरिका के हथियारों को काउंटर करने का क्षमता डेवलप हो रहा है। और दोस्तों, इस तरीके के मिसाइलों के कैपेबिलिटीज की वजह से ईरान अब धीरे धीरे करके अमेरिका के F twenty two B two और F thirty five जैसे एयरक्राफ्टों के खिलाफ भी अपना काउंटर बैलेंस तैयार कर रहा है, जबकि ईरान एक एक करके एडवांस तरीन रशियन हथियारों को भी अपने बेड़े में शामिल कर रहा है ताकि stealth एयरक्राफ्टों को भी मार गिराया जा पाए। सुनने को तो ये भी आया है कि चाइना द्वारा अब Russia को इंसिस्ट किया जा रहा है कि Russia S four hundred system को भी ईरान को दे। दोस्तों, चाइना का इस प्रयास के पीछे चाइना का दोहरा मकसद है।
जहाँ पे चाइना चाहता है कि ईरान जो 400 बिलियन डॉलर के डील चाइना के साथ कर रहा है, उसके पैसा वो अपने डिफेंस परचेसेस में इस्तेमाल करे ताकि चाइना अच्छे तरीके से ईरान को डेट ट्रैप में फंसा पाए। जबकि दूसरे तरफ़ चाइना का दूसरा मकसद यह है कि आधुनिकतम हथियार अगर ईरान को मिलेगा और इनमें अगर एस फोर जैसे Missile शामिल होगा तो अमेरिका को ईरान को काउंटर करने के लिए अपना भारी भरकम एयरक्राफ्ट कैरियर और उसमें तैनात होने वाले हथियारों को भी ईरान के नज़दीक तैनात करना पड़ सकता है, जिससे साउथ चाइना सी और पैसिफिक में तैनात अमेरिकी हथियारों का संख्या भी कम होगा और एक तरीके से अमेरिका के फोर्सेस दोनों तरफ़ डिवाइडेड हो जाएगा। पर यहाँ पे सवाल ये भी है कि क्या सच में रशिया द्वारा ईरान को एस फोर बेचा जाएगा? दोस्तों, एक तरीके से देखें तो हाल ही में इन बातों को अफवाह ही माना जा रहा था, लेकिन रशियन एनबॉय जो ईरान में तैनात है, उनके तरफ़ से दिया गया कुछ बयानों के बाद अब लगने लगा है कि रशिया ईरान को एस थ्री हंड्रेड के बाद एस फोर हंड्रेड देने के लिए भी तैयार हो रहा है। रशियन एनबॉय के मुताबिक इस तरीके का हथियार सप्लाई रशिया के लिए कोई भी चैलेंजिंग बात नहीं है और रशिया ऐसे हथियारों के सप्लाई यूएस एम्बार्गो के खिलाफ जाके भी कर सकता है। पर दोस्तों, इससे आने वाले समय में खाली अमेरिकी हथियारों को ही खतरा नहीं होगा, बल्कि मिडिल ईस्ट में स्थित अमेरिका के बहुत सारे एलाई देशों के लिए भी खतरा बन सकता है, जो एक तरीके से ईरान के कट्टर दुश्मन है। और दोस्तों, इसी वजह से ही रशिया अभी तक पहल करते हुए अपने हथियारों का सप्लाई ईरान को इतना मज़बूत नहीं किया है कि मिडिल ईस्ट के बाकी देश रशिया के साथ अपने दोस्तीपूर्ण रिश्ते को खराब कर ले। फ़िलहाल ईरान के पास एस थ्री हंड्रेड है, जिसके कैपेबिलिटीज को लेके काफ़ी सवाल भी उठ रहा था जब इसराइल के F thirty five ने ईरान के अंदर स्ट्राइक किया था। पर ईरान के खुद के बनाया हुआ कुछ Missile अब अमेरिका के stealth fighter के लिए खतरा बनने के तरफ़ आगे बढ़ रहा है। दोस्तों, अब चलिए जानते हैं रशिया का वो खतरनाक हथियार जिसे अब तक सोया हुआ दानव कहा जा रहा था। दोस्तों, इस Missile को रशियन Missile कहने से बेटर होगा सोवियत Missile कहा जाए, क्योंकि इसे सोवियत जमाने में ही बनाया गया था और इसे अब क्राइमियन कोस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। दोस्तों, ये दशकों पुराना Missile का खुलासा हाल ही में रशियन टीवी द्वारा पब्लिश किया गया एक रिपोर्ट में पता चला है, जिसमें इस Missile को फायर करते हुए दिखाया जा रहा है और दोस्तों, कहा जा रहा है कि इस Missile को Kavkaz 2020 multinational military exercise के दरमियान फायर किया गया था। दोस्तों, रशिया के निजी टीवी के इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि ये जो मिलिट्री एक्सरसाइज था, ये रशियन नेवी के एडवांस तरीन फ्रिगेट एडमिरल गोर्शकोव के लीडिंग शिप एडमिरल गोर्शकोव और सेवास्टोपोल यूट्स बैटरी के बीच में हुआ था। दोस्तों, इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि एक्सरसाइज के दरमियान इस Missile बैटरी से 3 M forty four Progress antiship missile को लॉन्च किया गया था, जिसे बाद में करीबन छह दशमलव दो माइल के डिस्टेंस से फ्रिगेट के एयर डिफेंस सिस्टम द्वारा इंटरसेप्ट कर लिया गया था। दोस्तों, इस Missile को यूटस बैटरी के ट्विन ट्यूब में से राइट ट्यूब से लॉन्च किया गया था और लॉन्चिंग के बाद बैटरी को फिर से अपने सेफ़ जगह में वापस ले लिया गया। दोस्तों, रशिया के खुफिया रिपोर्ट के मुताबिक ये यूटस बैटरी के साथ कुछ घातक मिसाइलों को क्राइमिया के कोस्टल रीजन को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ स्पेशल बंकर्स और स्पेशल जोन में डिप्लॉय किया गया है। ऑब्जेक्ट हंड्रेड नामक एक प्रोजेक्ट के तहत दो आइडेंटिकल अंडरग्राउंड कॉम्प्लेक्स का भी निर्माण किया गया है, जिनमें एक साइड से दूसरे साइड का डिस्टेंस करीबन छह किलोमीटर है। और दोस्तों, ये ब्लैक सी को प्रोटेक्ट करने का रशिया का अब तक का सबसे खतरनाक तरीन प्रोजेक्ट है। 1956 में शुरू किया गया ये रशियन इंजीनियरिंग का एक बहुत ही बेहतरीन उदाहरण है और इसे 1956 से लेकर 1961 तक तैयार किया गया। 1961 में सोवियत जमाने के बना हुआ P-35B मिसाइलों को इसमें रखा गया था और इसके माध्यम से ही तब कोस्टल रीजन का प्रोटेक्शन किया जाता था। 1976 में इसमें यूटास बैटरी का डिप्लॉयमेंट किया गया है और इन डिप्लॉयमेंट के साथ खतरनाक तरीन एंटीशिप मिसाइलों को भी यहाँ पे डिप्लॉय किया गया था। दोस्तों, यहाँ पे कुछ ऐसे खतरनाक सोवियत जमाने का एंटीशिप मिसाइलों को अभी रखा गया है जिसके बारे में शायद ही दुनिया जानता हो और इसी वजह से इसे अब सोया हुआ दानव कहा जाता है, क्योंकि सोवियत जमाने के इन मिसाइलों को रशिया के द्वारा अब छुपा के ही रखा हुआ है और जरूरत पड़ने पे ही इसे दुनिया के सामने लाया जाएगा। इस मिसाइल के परीक्षण के दरमियान रशिया द्वारा जो थ्री एम फोर्टी फोर Missile का टेस्ट किया गया था वो असल में इसका एक बहुत ही साधारण मिसाइल है, जबकि इससे भी असाधारण और खतरनाक मिसाइल अभी भी इन बैटरीज में छुपा हुआ है। दोस्तों, फिलहाल जिस मिसाइल का परीक्षण किया गया था उसे लेके ये भी कहा जाता है कि ये असल में S S C one V का एक मॉडिफाइड वर्जन है, जिसका लंबाई साढ़े दस मीटर, डायमीटर करीबन एक मीटर, विंग स्पैन पांच मीटर और वजन करीबन पांच हजार किलोग्राम है। सोवियत जमाने का ये मिसाइल का स्पीड मार्क वन से थोड़ा कम और रेंज करीबन साढ़े चार सौ किलोमीटर से लेकर साढ़े सात सौ किलोमीटर है। दोस्तों, उस समय इसमें इंटरनल गाइडेंस सिस्टम लगाया गया था, जबकि अब अपग्रेड करते हुए इसमें एक्टिव रडार होमिंग सिस्टम को भी लगाया गया है। और दोस्तों, आपको जान के हैरानी होगा कि इस मिसाइल में खाली 1000 किलोग्राम के वॉरहेड को लगाया नहीं जा सकता है, बल्कि 200 से लेके 350 किलोटन के परमाणु हथियारों को भी लगाया जा सकता है, जो एक झटके में ही ब्लैक सी के अंदर किसी भी बड़े नेवी के बेड़े को ध्वस्त कर पाएगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।